नमस्कार, आदाब, Newsclick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। Haryana में निर्माण मजदूरों का राज्यव्यापी प्रदर्शन, संगठन ने डिप्टी सीएम आवास के घेराव का किया आह्वान। कोरोना संकट, निजी अस्पतालों के लिए 25% टीकों के आवंटन के फैसले को लेकर उठ रहे हैं सवाल। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्य सचिव अनूप चंद्र पांडे नए इलेक्शन कमिश्नर बनाए गए। कोविड नाइन्टीन यूपी, राशन, पैसे और मनरेगा के काम के अभाव में प्रवासी मजदूर आत्महत्या करने को हो रहे हैं मजबूर। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में बयानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे नए मामले, 2222 मरीजों की मौत। कोविड महामारी की दूसरी लहर के दौरान कामकाजी वर्ग के लिए कम बचत और अपर्याप्त सामाजिक सुरक्षा के उपायों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए चल रहे देशव्यापी अभियान के तहत मंगलवार 8 जून को Haryana के निर्माण मजदूरों ने पूरे राज्य में ब्लॉक स्तर पर धरना प्रदर्शन किया। Construction workers federation of India यानी CWFI की Haryana इकाई के नेतृत्व में मजदूरों ने अपनी मांगें रखी, जिसमें हर निर्माण मजदूर को प्रति महीना सात हज़ार पाँच सौ रुपये और कोविड संक्रमित होने पर मुफ्त इलाज की मांग शामिल है। CWFI centre of Indian trade unions CITU से संबद्ध है। मंगलवार के इस प्रदर्शन के साथ ही राज्य में निर्माण मजदूरों के संगठन द्वारा स्टेट वेलफेयर बोर्ड की बढ़ोतरी की मांग वाले अभियान की भी शुरुआत हो गई। इसी के तहत संगठनों ने, संगठन ने डिप्टी सीएम दुष्यंत सिंह चौटाला के सिरसा के आवास पर घेराव करने का भी आह्वान किया। CWFI के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुखबीर सिंह, जो मंगलवार के प्रदर्शन में शामिल थे, उन्होंने न्यूज़क्लिक को बताया कि राज्य में, राज्य के हर ब्लॉक में प्रदर्शन किए गए और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और डिप्टी सीएम चौटाला को, चौटाला को संबंधित पर्चे भी हर जिले में अधिकारियों को दिए गए। केंद्र की मोदी सरकार ने आखिरकार विपक्षी दल, सामाजिक संगठनों और सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद सभी को मुफ्त टीकों का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन सरकार ने इसमें भी निजी अस्पतालों के लिए 25% टीके आवंटित करने का फैसला किया है। हालांकि इस बार सरकार ने निजी अस्पतालों के लिए वर्तमान में उपलब्ध टीकों का अधिकतम मूल्य तय कर दिया है, लेकिन विपक्ष सवाल कर रहा है कि जब देश में सभी के लिए मुफ्त टीके की योजना है तो निजी अस्पताल किस बात का पैसा लेंगे। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को कहा कि 18 साल से अधिक उम्र के सभी नागरिकों के नागरिकों के टीकाकरण के लिए राज्य को 21 जून से मुफ्त टीका उपलब्ध कराया जाएगा और आने वाले दिनों में टीकों की आपूर्ति में बड़े पैमाने पर बढ़ोतरी की जाएगी। इस मामले में वरिष्ठ पत्रकार अनिंदो चक्रवर्ती का क्या है कहना, आइए सुनते हैं।
The question is that if every Indian is going to get a free vaccine, then why is 25% of the vaccine still being reserved for the private sector? Why are private hospitals going to be allowed to procure 25% of those vaccines? These are the two questions to ask, right? Uh, first, what was wrong with the previous policy where you were allowing states to directly procure, and states really didn't want to. They kept saying, let the government do it, center do it and give it to us. Uh, and there's been a course correction. You know, let's try and understand this a bit and think about it, that, uh, you know, you made uh, lovely butter chicken at home, and if you're vegetarian, maybe a paneer makhani that you've made, and uh, you don't want to make the rotis or the naan. So what do you do? And this happens in every family. You call up the local dhaba or the restaurant or club and ask for rotis to be delivered, the tandoori roti or naan, which goes well with the butter chicken or the paneer makhani that you've made. Now, uh, imagine that you tell everyone in the family um, that you call up the dhaba or the restaurant or the club yourself and tell them how many rotis you want, right? Or how many naans you want. What is the normal procedure? Everyone asks, how many are you going to have? How many are you going to have? You collate the total and then give a single order. But now instead of that, you say, oh, how many do you want? You say, and someone says, I want two tandoori rotis. Another one says, I want a naan and a, you know, a lachha paratha. Says, okay, everyone make your own phone calls and get the delivery. Now think about it. What is going to happen? The person who first makes the delivery uh, phone call gets the delivery, and they're waiting, and they say, okay, my rotis have come, I am going to start eating. So they eat while the rest wait for their deliveries to happen, because they made their phone calls later. And when the, uh, the restaurant gets these eight different phone calls, they don't know how to track and who to send, so they send eight different people to deliver the food, right, to the same place for the same objective of providing rotis. So think about that. It's more or less the same way in which the vaccination process was opened up and supposedly opened up in April. Every state was supposed to make their own demands <laughs> and get vaccines for themselves. Yes, a part of it, 50% of it or half of it was going to be delivered by the center, no doubt. But there was no plan. So finally, the government has understood that if you have to order rotis to the same place, same restaurant, better collate all the demand, find out who wants what and order at one go. That is exactly what is happening. But even now, we don't really know how it's going to be distributed to the states. There's no clear plan available, no transparency. Is there a policy as to if there are cities which are congested where there has been a high incidence of COVID, Is the government going to vaccinate those places first? Are they going to treat uh, uh, villages the place to vaccinate first because that's likely to be hit by the third wave? Or is there a policy on vaccinating children who are supposedly going to be hit by the third wave? What is the policy? We just don't know. And I think in some senses, we have got used to a system in which of authoritarian top-down uh, planning and decision making. We just don't question it anymore, right? And that is what we are seeing, that we don't ask questions, we don't seek transparency. Anything that happens is dictated right from the top and it is changed whenever it is required.
देश को नया इलेक्शन कमिश्नर मिल गया है। पूर्व chief election commissioner Sunil Arora के 12 फरवरी को रिटायर हो जाने के बाद से तीन सदस्य कमीशन में एक पद खाली पड़ा था। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्य सचिव रहे अनूप चंद्र पांडे की इस पद पर नियुक्ति के आदेश कर दिए गए हैं। अनूप चंद्र उन्नीस सौ चौरासी बैच के रिटायर आईएएस हैं। यूपी की योगी सरकार से उनकी काफ़ी निकटता रही है। जब वे फरवरी 2019 को रिटायर हुए थे, तब योगी ने उनका कार्यकाल छः महीने बढ़ा दिया था। बासठ वर्षीय पांडे का कार्यकाल तीन साल तक होगा। इस दौरान मार्च 2024 के चुनाव भी होंगे। साथ ही अगले साल उनके ऊपर पंजाब, उत्तर प्रदेश, गोवा, मणिपुर और उत्तराखंड के चुनाव की भी जिम्मेदारी होगी। कोरोना वायरस महामारी की पहली लहर की तरह इस साल आई दूसरी लहर में भी महामारी का सबसे बुरा असर प्रवासी मजदूरों पर पड़ा है और उसमें भी उत्तर प्रदेश के प्रवासी मजदूर इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं कि वो आत्महत्या करने पर भी मजबूर हैं। उत्तर प्रदेश में जगह जगह लॉकडाउन की वजह से वापस आए प्रवासी मजदूरों की स्थिति बद से बदतर हो गई और उन्हें राज्य में मनरेगा स्कीम के तहत भी काम नहीं मिल पा रहा है। उदाहरण के लिए 40 साल के वृंदावन बंजारा की कहानी सुनिए। महामारी से पहले वे दिल्ली के नागलोई में सिक्योरिटी गार्ड का काम करते थे और उनकी तनख्वाह करीब बाईस हज़ार रुपये थी, मगर लॉकडाउन लगने के बाद उनकी ज़िंदगी जैसे पलट गई। बांदा जिले के रहने वाले बंजारा ने पहली लहर में तो जैसे तैसे पाँच प्रतिशत ब्याज पर पैसे उधार लेकर छोटा मोटा काम कर के गुजारा कर लिया, मगर दूसरी लहर में उनकी आय शून्य हो गई। बंजारा के जैसे कई मजदूरों से हमारे संवाददाता अलीम जाफरी ने बात की। उन लोगों ने बताया कि गांव में पीडीएस के तहत राशन पहुंचे या ना पहुंचे इसका कुछ पता नहीं है और लोगों ने भी कहा कि वह सरकार पर किसी भी चीज़ के लिए भरोसा नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा मजदूरों ने यह भी बताया कि सीएम योगी के चुनाव क्षेत्र गोरखपुर में भी मनरेगा स्कीम के तहत काम नहीं मिल पा रहा है, जिससे इन प्रवासी मजदूरों का संकट बढ़ता जा रहा है। बुधवार 9 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के बयानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 2,222 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश देश भर में कोरोना से पीड़ित एक लाख बासठ हज़ार चार सौ बाईस मरीजों को ठीक किया गया है।
और एक्टिव मामलों में बहत्तर हज़ार दो सौ सतासी मामले कम हुए हैं। महाराष्ट्र में अभी भी हालत नाजुक बनी हुई है। हालांकि नए मामलों में लगा नए मामले लगातार कम हो रहे हैं, लेकिन संक्रमण के कारण अब भी कई लोग अपनी जान गंवा रहे हैं। महाराष्ट्र में आज फिर 700 से ज़्यादा लोगों ने अपनी जान गंवाई। राज्य में मौत का आंकड़ा बढ़कर एक लाख पार पहुंच गया है और एक लाख सत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग अभी भी कोरोना से अपनी जंग लड़ रहे हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ नब्बे लाख अठासी हज़ार इकतीस हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख बानवे हज़ार नौ सौ सड़सठ लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित चौरानवे दशमलव पाँच पाँच फीसदी यानी दो करोड़ चौहत्तर लाख छियानवे हज़ार एक सौ नौ मरीजों को ठीक किया गया है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर अब चार दशमलव दो तीन फीसदी यानी तेरह लाख तीन हज़ार सात सौ दो हो गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक की खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।